हेलो एवरीवन, समाजशास्त्र की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो लेक्चर में हम Foundation of Social Thoughts जो पेपर है इसके Short Answer type Questions के बारे में जानेंगे, जो कि आपको हर तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी और आपके यूजी या पीजी के जो पेपर है उसमें भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। तो हम शुरुआत करते हैं। जो ये पहला क्वेश्चन हमारा, प्रत्यक्षवाद क्या है? तो देखिएगा, प्रत्यक्षवाद के जनक अगस्त काम्टे थे, जो कि समाजशास्त्र के भी जनक थे। और प्रत्यक्षवाद का मतलब होता है तार्किक आधार पर सोचना। इसी रूप में प्रत्यक्षवाद का अर्थ वैज्ञानिक या सबूत है। अतः निरीक्षण, परीक्षण और प्रयोग और वर्गीकरण पर आधारित वैज्ञानिक विधियों के द्वारा सब कुछ समझना और उससे ज्ञान प्राप्त करना ही प्रत्यक्षवाद है। इसका मतलब वैज्ञानिक आधार पर चीज़ों को समझना और सोचना और उसी आधार पर ज्ञान प्राप्त करना प्रत्यक्षवाद कहलाएगा। प्रत्यक्षवाद के जनक अगस्त काम्टे हैं और इन्होंने पुस्तक लिखी पॉजिटिव पॉलिटी और पॉजिटिव फिलोसफी। इन दो पुस्तकों में इन्होंने प्रत्यक्षवाद का वर्णन किया। क्वेश्चन पॉजिटिव पॉलिटी या पॉजिटिव फिलोसफी पुस्तक किसकी है, ये भी आ सकता है। काम्टे के तीन स्तर के नियम क्या है, लॉज ऑफ थ्री स्टेजेस कौन कौन से हैं? उन्होंने बताया धार्मिक स्तर, तात्विक स्तर और वैज्ञानिक या प्रत्यक्षवाद। थियोलॉजिकल स्टेज, इस स्टेज में उन्होंने बताया अंधविश्वास का बोलबाला है, व्यक्ति सब गतिविधियों के पीछे धर्म को धार्मिक आधार पर सोचता है और जादू टोनों में विश्वास करता है। तात्विक स्तर के ऊपर व्यक्ति निराकार ईश्वर में विश्वास करता है, वो व्यक्ति के रूप में या किसी आकार के रूप में ईश्वर की पूजा अर्चना नहीं करता और जो कुछ घटित हो रहा है उनके पीछे निराकार या अदृश्य शक्ति का हाथ मानता है। वैज्ञानिक स्तर या प्रत्यक्ष स्तर है, ये बौद्धिक विकास की चरम अवस्था है अगस्त काम्टे की। उसमें ये माना जाता है कि जो भी व्यक्ति है, जो कुछ सोचेगा, जो करेगा, वो तर्क के आधार पर करेगा। निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग और वर्गीकरण के आधार पर सोचना अंतिम और विकसित स्तर है, जिसे प्रत्यक्षवाद या प्रत्यक्षात्मक या वैज्ञानिक स्तर भी कहा जाता है। सामाजिक स्थिति विज्ञान और सामाजिक गति विज्ञान। पॉजिटिव पॉलिटी पुस्तक में अगस्त काम्टे ने सामाजिक स्थिति विज्ञान और सामाजिक गति विज्ञान अवधारणा का प्रयोग किया और उन्होंने समाजशास्त्र को जीव विज्ञान से संबंधित करके दो भागों में बांटा था। वो थे सामाजिक स्थिति विज्ञान, सोशल स्टेटिक्स और सोशल डायनेमिक्स। जैसे एक जीव है, उसको वो स्थिर भी है क्योंकि उसके हाथ, कान, नाक, पाँव आदि एक जगह पर स्थिर है। ये सामाजिक स्थिति विज्ञान है, परंतु वो सभी काम कर रहे हैं शरीर के विकास के लिए, अपना अपना कार्य कर रहे हैं, वो गति विज्ञान है। तो अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र को जीव विज्ञान से संबंधित करके अपनी पुस्तक पॉजिटिव पॉलिटी में उसे दो भागों, सामाजिक स्थिति विज्ञान व सामाजिक गति विज्ञान में विभाजित किया। सामाजिक स्थिति विज्ञान समाज के ढांचे, संरचना, व्यवस्था या बनावट से संबंधित है। इसका मतलब स्थिति विज्ञान स्ट्रक्चर के बारे में जो स्थिर है उसके बारे में बताता है, अर्थात सामाजिक स्थिति विज्ञान समाज के अस्तित्व की दशा के बारे में बताता है।
सामाजिक गति विज्ञान, अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र को जीव विज्ञान से जोड़कर अपनी पुस्तक पॉजिटिव पॉलिटी में समाजशास्त्र को दो भागों में विभाजित किया है, सामाजिक स्थिति विज्ञान और सामाजिक गति विज्ञान। सामाजिक गति विज्ञान मानव या समाज के विकास की गति से संबंधित है। जैसे समाज के बहुत सारे अंग, जाति, धर्म, परिवार आदि बहुत सारे अंग है, ये सामाजिक स्थिति विज्ञान के होंगे। अब इन अंगों में तालमेल के आधार पर ये इनमें परिवर्तन भी आ रहा है और विकास भी हो रहा है इनका, तो वो सामाजिक गति विज्ञान होगा। अगस्त काम्टे ने सामाजिक गति विज्ञान को महत्वपूर्ण माना है क्योंकि ये समाज को गति प्रदान करता है। तो सामाजिक गति विज्ञान क्या मानता है कि वर्तमान सामाजिक स्थिति इससे पहले की स्थिति के परिणाम के रूप में है तथा आने वाली स्थिति के लिए एक चालक के रूप में कार्य करती है। जैसे आज वैवाहिक नामक संस्था है, वो भूतकाल में वैवाहिक नामक संस्था थी, उसी का परिणाम है, और आगे जो परिवर्तन होगा, आगे जो संस्था आएगी, इससे परिवर्तन होगा, उसके लिए चालक का रूप या परिवर्तन का जो कारण है वो वर्तमान व्यवस्था रहेगी। उद विकास का मतलब किसी भी उद विकास, चार्ल्स डार्विन ने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक लिखी और जीव विज्ञान में उद विकास का सबसे पहले प्रयोग किया। उसी से प्रभावित होकर हर्बर्ट स्पेंसर ने पुस्तक लिखी द फर्स्ट प्रिंसिपल। उस पुस्तक में सामाजिक उद्विकास का प्रयोग किया था। तो उद्विकास परिवर्तन की वह प्रक्रिया उद्विकास के नाम से जानी जाती है, जिसमें प्रत्येक परवर्ती अवस्था अपनी पूर्ववर्ती अवस्था पर निर्भर होती है। जैसे बीज, अंकुर और पौधा का एग्जाम्पल लेते हैं। बीज से अंकुर बना, अंकुर से पौधा। तो अब देखिए अंकुर है वो बीज पर निर्भर है, पौधा है वो अंकुर पर निर्भर है। इसका मतलब बीज है वो परवर्त, अंकुर है वो परवर्ती अवस्था होगी और बीज है वो पूर्ववर्ती अवस्था होगी। तो पर, प्रत्येक परवर्ती अवस्था अपनी पूर्ववर्ती अवस्था पर आधारित होती है। यह परिवर्तन आंतरिक शक्तियों के जाल के कारण होता है, आंतरिक शक्तियों के कारण होता है, मतलब अंदरूनी शक्तियों के कारण होता है। इसमें वृद्धि व वृद्धि, विकास और निरंतरता तीनों तत्व पाए जाते हैं। सामाजिक उद्विकास के जनक हर्बर्ट स्पेंसर थे। उन्होंने अपनी पुस्तक द फर्स्ट प्रिंसिपल में इस अवधारणा का प्रयोग किया। जैसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, एक भ्रूण है, उससे शिशु बनेगा, शिशु से किशोर बनेगा, किशोर से युवा बनेगा। तो अब शिशु है वो भ्रूण पर निर्भर है, शिशु परवर्ती अवस्था है और भ्रूण पूर्ववर्ती अवस्था है। इसी तरह से शिशु है, किशोर है, वो शिशु पर निर्भर है। इसका मतलब आगे वाली अवस्था पहले वाली अवस्था पर निर्भर है। और इस प्रक्रिया में वृद्धि, विकास और निरंतरता, हमारा शरीर है, इसमें वृद्धि, विकास और निरंतरता तीनों चीज़ें पाई जाती है। यही चीज़ें समाज के अंदर भी प्रत्येक अंग के अंदर पाई जाती है। जैसे शरीर को हम खींचकर लंबा या छोटा नहीं कर सकते, बिल्कुल उसी तरह, क्योंकि आंतरिक शक्तियों के कारण होता है, इसी तरह से समाज के अंदर भी आंतरिक शक्तियों के कारण परिवर्तन आता है। तो डार्विन के जीव विज्ञान के जो उद्विकास के सिद्धांत है उसको समाजशास्त्र में लागू करने का श्रेय हर्बर्ट स्पेंसर को जाता है। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक अठारह सौ उनसठ में इसके रचयिता कौन थे? चार्ल्स डार्विन थे। आगे हम बढ़ते हैं इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ।
प्रकार्यवाद क्या है? सावयवी समानता। सावयवी का मतलब शरीर के आधार पर, शरीर के समान। जैसे हमारे शरीर के बहुत सारे अलग अलग अंग है, हाथ का, नाक, पैर आदि, ये सारे अंग एक व्यवस्था के रूप में शरीर के विकास के लिए काम कर रहे हैं। इसी तरह से जब समाज है उसके बहुत सारे अंग हैं, वो सभी अंग मिलकर जब अपने आपस में का एक दूसरे का सहयोग करके समाज रूपी शरीर रूपी समाज रूपी शरीर के विकास के लिए काम करते हैं तो इसे प्रकार्यवाद कहा जाता है। सामाजिक समानता पर आधारित एक सिद्धांत जिसके अनुसार यह माना जाता है कि समाज एक ऐसी संगठित और आत्म अनुरक्षित व्यवस्था है जिसमें विरोधी परिवेश में स्थित परिवेश की स्थिति में भी संतुलन बना रहता है, प्रकार्यवाद कहलाता है। इसका मतलब समाज है वो संगठित है क्योंकि उसके सभी अंग है वो एक दूसरे के सहयोग से कार्य कर रहे हैं, एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं। आत्म अनुरक्षित है, इसका मतलब विरोधी शक्तियां होने के बावजूद भी ये संतुलन बनाए रखता है, क्योंकि समाज के अंदर हम देखेंगे विघटनात्मक तत्व भी बहुत है, परंतु उस पर नियंत्रण करने वाले संगठनात्मक तत्व भी है, तो संगठनात्मक तत्व विघटनात्मक तत्वों पर नियंत्रण करते हैं, यही प्रकार्यवाद है। वर्ग क्या है? कार्ल मार्क्स ने वर्ग और वर्ग संघर्ष की अवधारणा के जनक माने जाते हैं। तो वर्ग व्यक्तियों के उस समूह को कहते हैं जो उत्पादन की किसी विशेष प्रक्रिया से संबंधित हों और जिनके सामान्य हित हों। इसका मतलब कार्ल मार्क्स क्या कहते हैं भी एक ऐसे लोगों का समूह जो उत्पादन की प्रक्रिया से किसी विशेष प्रक्रिया से संबंधित है और जिनके हित एक जैसे हैं वो वर्ग कहलाएगा। जैसे पूंजीपति वर्ग है तो वो उत्पादन की किस प्रक्रिया से संबंधित है कि वो उत्पादन जो प्रणाली है उसके मालिक हैं, तो उनका पूंजीपतियों का अलग वर्ग हो गया। श्रमिक वर्ग है तो श्रमिक वर्ग क्या है, वो उन पूंजीपतियों के जो पूंजी है या फिर जो उत्पादन की शक्तियां हैं उनसे वो संबंधित नहीं है, इसलिए वो श्रमिक वर्ग में हो गए। और उनके हित भी समान है कि अपनी बेसिक नीड्स पूरी हो, अपनी आवश्यकताएं पूर्ति के लिए वो मेहनत करते हैं। पूंजीपति वर्ग है उसकी भी अपनी अपनी उसका सामान्य हित है भी, वो अधिक से अधिक शोषण करके और अधिक पैसा कमाना चाहते हैं। तो वर्ग व्यक्तियों के उस समूह को कहते हैं जो उत्पादन की किसी विशेष प्रक्रिया से संबंधित हो और जिनके हित सामान्य हो। वर्ग संघर्ष क्लास स्ट्रगल क्या कहलाता है? ये कार्ल मार्क्स की विचारधारा है। जब दो विरोधी हितों वाले समूह या वर्गों के बीच में जब टकराव होता है, हिंसात्मक टकराव होता है, आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, अपने हितों की पूर्ति के लिए जब दो वर्गों में टकराव होता है तो उसे वर्ग संघर्ष कहा जाता है। जैसे पूंजीपति और वर्ग और श्रमिक वर्ग है। श्रमिक वर्ग संघर्ष मेहनत करता है और अपनी आवश्यकताओं की बेसिक नीड्स, रोटी कपड़ा मकान है, वो पूर्ति करना चाहता है, परंतु उनकी आवश्यकताएं पूर्ति नहीं हो पाती। और क्योंकि जो पूंजीपति वर्ग है वो अधिक से अधिक उनका शोषण करके और अधिक अमीर होना चाहता है, तो इसीलिए इन दोनों हितों में टकराव के कारण इन दोनों के बीच में जो संघर्ष शुरू होगा उसको वर्ग संघर्ष कहा जाएगा। तो जब दो विरोधी हितों वाले समूह या वर्गों के बीच अपने हितों का या आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो हिंसात्मक टकराव होता है, यही वर्ग संघर्ष कहलाता है। जैसे शोषक वर्ग या शोषित वर्ग के बीच संघर्ष, पूंजीपति और श्रमिक वर्ग के बीच। वास्तविक और यथार्थवादी संघर्ष क्या होता है? लेविस ए कोजर ने संघर्ष के दो प्रकार बताए थे, वास्तविक और अवास्तविक। इसको हम यथार्थवादी या अयथार्थवादी या फिर रियलिस्टिक और नॉन रियलिस्टिक संघर्ष भी कहते हैं। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, the function of social conflict. Question ये भी आ सकता है, the function of social conflict पुस्तक किसकी है? तो लेविस ए कोजर की है। मैं अपने संघर्ष सिद्धांत में वास्तविक और अवास्तविक संघर्ष का वर्णन किया। वास्तविक संघर्ष वह संघर्ष होता है जो तार्किक मांगों पर आधारित होता है, मतलब जो तर्कपूर्ण मांगों पर आधारित होता है और इन मांगों की पूर्ति के पश्चात यह संघर्ष समाप्त हो जाता है। यह संघर्ष संस्थागत, मतलब किसी न किसी संस्था के अंतर होता, अंतर्गत होता है और तार्किक होता है क्योंकि यह तर्कपूर्ण मांगों पर आधारित होता है। जैसे विद्यार्थियों की मान लीजिए फीस बढ़ा दी गई है तो विद्यार्थी उन फीस वृद्धि को वापस लेने के लिए जो संघर्ष करते हैं तो ये तार्किक मांगों पर आधारित है और जो ही फीस वृद्धि वापस ले ली जाती है तो वह संघर्ष समाप्त हो जाता है। तो इस संघर्ष को हम यथार्थवादी संघर्ष कहेंगे। अवास्तविक संघर्ष वास्तविक संघर्ष के विपरीत है। ये भी लेविस कोजर के द्वारा बताया गया एक प्रकार है। इस संघर्ष का आधार तर्क नहीं होता, संवेग या आवेग होता है। इसमें व्यक्ति अपनी दबी हुई भावनाओं को प्रकट करते हैं, जैसे इसके परिणाम रहेंगे दंगे, तोड़फोड़, हत्याएं, मारपीट आदि। यह अतार्किक और आक्रामक होता है। इसके पश्चात हम आगे बढ़ते हैं। आंतरिक संघर्ष क्या होता है? एक आंतरिक, एक अन्य प्रकार आंतरिक और बाह्य प्रकार के संघर्ष का भी वर्णन किया गया कोजर के द्वारा। वह संघर्ष जो समूह के सदस्यों के आंतरिक असंतोष के कारण होता है, मतलब एक समूह के अंदर के सदस्यों के कारण होता है। जैसे एक विशेष जाति है, उस विशेष जाति के कुछ व्यक्ति नियमों को मानने से मना कर दे और अपनी ही जाति के सदस्यों के साथ जब उसका संघर्ष चल पड़ता है तो वो आंतरिक संघर्ष कहलाता है। और फिर उसी जाति के सदस्यों के द्वारा उस विरोध करने वालों को कंट्रोल किया जाता है, जैसे उनका बहिष्कार कर दें या फिर उनको जाति से बेदखल कर दें, तो वो कंट्रोल करते हैं। इसीलिए जो लेविस कोजर थे उन्होंने आंतरिक संघर्ष को सेफ्टी वॉल्व के रूप में कहा था। तो अपने ही सदस्यों के साथ, अपने ही समूह के सदस्यों के साथ होने वाला संघर्ष आंतरिक संघर्ष कहलाता है। क्वेश्चन अलग अलग भी आ सकते हैं। बाह्य संघर्ष क्या है? तो वह संघर्ष जो एक समूह या समाज का दूसरे समूह या समाज के साथ होता है तो वह बाहरी संघर्ष कहलाता है। जैसे भारत और पाकिस्तान, भारत और चाइना के बीच में जो संघर्ष चल रहा है वो बाह्य संघर्ष है। और कोजर ने भी माना कि बाहरी संघर्ष है ये आंतरिक समूह को मजबूती प्रदान करता है। जैसे भारत और चाइना के बीच में संघर्ष हुआ तो भारत है वो आंतरिक रूप से एकता भी स्थापित हुई और रक्षा के मामले में भी और अधिक मजबूत हुआ है। तो संघर्ष के आंतरिक और बाह्य प्रकार में से क्वेश्चन आ सकते हैं। सामाजिक क्रिया क्या है? मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया सिद्धांत का वर्णन किया है। जब एक व्यक्ति जब एक व्यक्ति किसी विशेष उद्देश्य के लिए दूसरे व्यक्ति के साथ क्रिया करता है और दूसरे व्यक्ति उससे प्रभावित होकर क्रिया के प्रत्युत्तर में जब कोई क्रिया करता है तो वो सामाजिक क्रिया कहलाती है। जैसे आपने रास्ते में चलते हुए किसी से नमस्ते की, सामने वाले ने भी नमस्ते का जवाब दिया तो वो सामाजिक क्रिया कहलाएगी। मतलब जब किसी विशेष उद्देश्य की प्राप्ति के लिए दो या दो से अधिक व्यक्ति समाज के अंदर आपस में क्रिया प्रतिक्रिया करते हैं तो उसी को हम सामाजिक क्रिया कहते हैं। जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की क्रिया से प्रभावित होकर कोई क्रिया करता है और अपनी क्रिया से दूसरे को प्रभावित करता है, अर्थात क्रिया के प्रत्युत्तर में की गई क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाती है। अंतःक्रिया क्या है? क्रिया के प्रत्युत्तर में की गई क्रिया ही अंतःक्रिया है। मतलब दो व्यक्तियों के बीच, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में जब उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप होती है तो उसी को हम अंतःक्रिया कहेंगे। इसमें व्यक्तियों की क्रियाएं आपस में एक दूसरे से संबंधित भी होती है और प्रभावित भी होती है। मतलब एक दूसरे से संबंधित और एक दूसरे को प्रभावित करने और प्रभावित होने वाली क्रिया अंतःक्रिया कहलाती है। इसके पश्चात हम आगे बढ़ते हैं। मीड का सब क्या है? मीड ने सब किसे माना है? देखिए, मीड ने प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का सिद्धांत दिया था। भी व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास कैसे होता है? वो प्रतीकों के माध्यम से, प्रतीक हो गए, हाव भाव हो गए या फिर भाषा हो गई या संकेत हो गए, उनके माध्यम से व्यक्ति अंतःक्रिया करता है और अंतःक्रिया के आधार पर व्यक्ति सीखता है, उसका समाजीकरण होता है और उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। तो सब की अवधारणा मीड के प्रतीकात्मक अंतःक्रिया की आधार है, उसकी धुरी है। सब क्या है? मनुष्य के भीतर होता है, इसको सेल्फ भी अपन कहते हैं। भारतीय दर्शन में जिसे आत्मा कहा गया है, मीड ने उसी शब्द को मनोविज्ञान में थोड़ा तोड़ मरोड़ कर स्व शब्द के रूप में प्रयोग किया है। स्व निरंतर क्रियाशील रहता है। व्यक्ति का स्व है, ये निरंतर क्रियाशील रहता है, ये एकदम शुद्ध होता है, किसी धर्म जाति के रंग में रंगा हुआ नहीं होता है, यह सृजनात्मक होता है। समाज के मूल्य आदर्श स्व तक पहुंचते हैं। मतलब जब बच्चा होता है उसका स्व एकदम शुद्ध होता है, उसका सेल्फ एकदम शुद्ध होता है, उसका आत्मा एकदम शुद्ध होती है। जब दुनियादारी के रीति रिवाजें, मूल्य आदर्श उसके आत्मा में मतलब उसके शव तक प्रवेश करते हैं और फिर सब इनका मूल्यांकन करता है, वो स्वयं से अंतःक्रिया करता है और जो उसे ठीक लगते हैं उसको स्वीकार कर लेता है, वही उसकी पहचान बनती है, वैसा ही उसका व्यक्तित्व बनता है और जो ठीक नहीं लगता उनको अस्वीकार कर देता है। इस तरह से यही मीड के शव की अवधारणा है। सामाजिक तथ्य क्या है? सामाजिक तथ्य दुर्खीम की एक महत्वपूर्ण अवधारणा है और इस सामाजिक तथ्य क्रिया करने अथवा व्यवहार करने के तरीके हैं। सामाजिक तथ्य क्रिया करने और व्यवहार करने के तरीके हैं भी हम उन्हीं के आधार पर क्रिया करते हैं, उन्हीं के आधार पर व्यवहार करते हैं, जैसे मूल्य हो गए, आदर्श हो गए, रीति रिवाजें हो गई, प्रथाएँ हो गई, भाषा हो गई, तो ये सामाजिक तथ्य है क्योंकि अपने व्यवहार को प्रभावित करते हैं। दुर्खीम मानव के सोचने, विचारने और अनुभव करने के तरीके हैं। दुर्खीम के अनुसार, दुर्खीम क्या कहते हैं कि वे कोई भी चीज़ जो सोचने, विचारने और अनुभव करने के योग्य हो, जो स्थायी अथवा अस्थायी हो सकती है, वो सामाजिक तथ्य कहलाएगी। जैसे आत्महत्या, विवाह, भाषा, रीति रिवाज आदि सामाजिक तथ्यों के उदाहरण हैं। इसके पश्चात हम आगे चलते हैं। तो सामाजिक तथ्य अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले दुर्खीम ने अपनी पुस्तक the rules of sociological method, rules of sociological method, इसका मतलब होगा पुस्तक का नाम समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम। क्वेश्चन ये भी आ सकता है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम पुस्तक किसकी है या the rules of sociological method पुस्तक किसकी है, तो ये दुर्खीम की है। इसी पुस्तक में उन्होंने सामाजिक तथ्य की अवधारणा दी थी। उन्होंने कहा था कि सामाजिक तथ्य को एक वस्तु की तरह मानना चाहिए और वस्तु की तरह मानकर उसका अध्ययन किया जाना चाहिए। इसके पश्चात सामाजिक तथ्य की कौन कौन सी विशेषताएं बताई है दुर्खीम ने, तो दुर्खीम ने सामाजिक तथ्य की दो विशेषताओं का वर्णन किया है। एक है बाह्यता और एक है बाध्यता। बाह्यता का मतलब ये है जब भी किसी सामाजिक तथ्य का जैसे रीति रिवाज है उसका निर्माण किया जाता है तो समाज के द्वारा, समाज के सदस्यों के द्वारा किया जाता है, परंतु एक बार निर्मित होने के पास पश्चात वो व्यक्ति से बाहर की वस्तु हो जाते हैं। इसका मतलब फिर वो समाज के सदस्य उसको चाह कर भी नहीं बदल सकते, मतलब उसके बाहर की चीज़ वो हो जाते हैं। तो सामाजिक तथ्य घटनाओं या तथ्यों का निर्माण तो समाज के सदस्यों के द्वारा होता है, परंतु एक बार निर्मित हो जाने के पश्चात फिर वह व्यक्ति विशेष का नहीं रह जाता। इसका मतलब व्यक्ति उसको चेंज नहीं कर सकता। ये व्यक्तिगत चेतना से बाहर सामूहिक चेतना का परिणाम है। बाध्यता, बाध्यता का मतलब बाध्यकारी, दबावकारी होते हैं। व्यक्ति के सोचने, विचारने और व्यवहार के तरीके सामाजिक तथ्य में के दबाव में रहते हैं। दबाव में रहने का मतलब ये हुआ कि हम अपनी रीति रिवाजों, जो कि सामाजिक तथ्य, रीति रिवाजें, प्रथाएं, परंपराएं, उनके दबाव में रहकर ही कार्य करते हैं। तो सामाजिक तथ्य की बाह्यता और बाध्यता दो विशेषताओं का वर्णन इमाइल दुर्खीम ने किया था। The रू theory of social and economic organisation 1947 पुस्तक किसकी है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पुस्तक मैक्स वेबर की है और इसी पुस्तक में उन्होंने सामाजिक क्रिया सिद्धांत का वर्णन किया था। मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया के कितने प्रकार बताए हैं, कितनी श्रेणियां बताई है? तो मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया के चार प्रकार बताए हैं। तार्किक क्रिया मतलब rational action, evolutive action, traditional action और अफेक्शनल एक्शन। तार्किक क्रिया वह क्रिया होती है जो तर्क प्रधान होती है, बहुत ही सोच समझकर वो क्रिया की जाती है, सोच समझकर अपने संसाधनों को देखकर, अपनी काबिलियत या क्षमता देखकर वो क्रिया की जाती है। मूल्यात्मक क्रिया वो होती है जिसमें मूल्यों को महत्व दिया जाता है, इसमें तर्क को महत्व नहीं दिया जाता। परंपरागत क्रिया वो होती है जिसमें न तो मूल्य प्रधान होते हैं न तर्क प्रधान होते हैं, बल्कि वो क्रिया इसलिए की जाती है कि वो परंपराएं चली आ रही है। जैसे हम त्यौहार मनाते हैं, कोई रीति रिवाजें हो गई, कोई रस्में हो गई, तो वो परंपरागत क्रिया होगी। भावनात्मक क्रिया, भावनात्मक क्रिया वो क्रिया होती है जो भावनाओं में बहकर की जाती है, जैसे दया, सहयोग, सहानुभूति आदि। आदर्श प्रारूप क्या है? आदर्श प्रारूप की मैक्स अवधारणा मैक्स वेबर की एक महत्वपूर्ण अवधारणा है। ये भी आ सकता है भी आइडल टाइप या आदर्श प्रारूप की अवधारणा किसकी है, तो मैक्स वेबर की है। आदर्श प्रारूप क्या है? आदर्श प्रारूप वे विशेषताएं हैं जो सामाजिक घटनाओं के स्पष्टीकरण के लिए बनाई जाती है। इसका मतलब सामाजिक घटनाओं को समझने के लिए, उनको जानने के लिए, उनकी वास्तविकता को जानने के लिए कुछ विशेषताओं को निर्धारित कर दिया जाता है, फिर उन्हीं विशेषताओं के सांचे में रखकर उन घटनाओं को समझा जाता है, उनका स्पष्टीकरण किया जाता है। इसका मतलब आदर्श प्रारूप एक ढांचा है, एक सांचा है, जिसमें रखकर किसी भी घटनाओं को वर्णन, घटनाओं का स्पष्टीकरण किया जाता है। अंतःक्रिया के तीन प्रकार बताए हैं। अंतःक्रिया के कितने प्रकार हैं? तो किम्बाल यंग ने अंतःक्रिया के तीन प्रकार बताए हैं। भी अंतःक्रिया एक व्यक्ति से व्यक्ति के बीच में हो सकती है, व्यक्ति से समूह के बीच में हो सकती है और समूह से समूह के बीच में हो सकती है। The functions of social conflict तो पुस्तक के लेखक कौन है? तो लेविस ए कोजर है इस पुस्तक के लेखक। इसी पुस्तक में इन्होंने अपने संघर्ष का सिद्धांत दिया था और संघर्ष के कारण संबंधी प्रस्ताव भी उन्होंने इसी पुस्तक में दिए थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये। द जर्मन आइडियोलॉजी पुस्तक किसकी है? तो कार्ल मार्क्स और एंजल्स ने संयुक्त रूप में ये पुस्तक लिखी थी। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है। और द जर्मन आइडियोलॉजी जो पुस्तक है, इसी पुस्तक में उन्होंने अपने सिद्धांत ऐतिहासिक भौतिकवाद, द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद का सिद्धांत दिया था। तो हम आगे बढ़ते हैं। मार्क्स के द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद की व्याख्या कीजिए। इसका मतलब मार्क्स इतिहास को भौतिकवाद या आर्थिक आधार या पदार्थ के आधार पर समझना चाहते थे। उन्होंने इतिहास की पदार्थ या वस्तु के आधार पर व्याख्या की थी। यही उसका द्वंद्वात्मक भौतिकवाद विकास सिद्धांत कहलाता है। द्वंद्वात्मक का मतलब वाद, प्रतिवाद और संवाद की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है, यही द्वंद्ववाद होता है। अब देखिए, सामाजिक विकास और भौतिक परिस्थितियों, सामाजिक विकास भौतिक परिस्थितियों का परिणाम है। भौतिक का मतलब पदार्थ का, जिस समाज के अंदर व्यक्ति रह रहा है, जिन परिस्थितियों के अंदर व्यक्ति रह रहा है, तो सामाजिक विकास भौतिक परिस्थितियों का परिणाम है। मनुष्य जिन भौतिक परिस्थितियों में रहता है उसी के अनुसार सामाजिक संबंधों का निर्धारण करता है। इन भौतिक परिस्थितियों में होने वाला परिवर्तन युग परिवर्तन कहलाता है। यही द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद की अवधारणा है। श्रम विभाजन क्या है? श्रम विभाजन की अवधारणा किसके? क्वेश्चन ये भी आ सकता है। तो इमाइल दुर्खीम के, इमाइल दुर्खीम ने एक पुस्तक लिखी, the division of labour in the society, समाज में श्रम विभाजन। इस पुस्तक में उन्होंने श्रम विभाजन सिद्धांत दिया।
श्रम विभाजन का कार्य तात्पर्य होता है काम का बंटवारा करना। व्यक्ति को अपनी, जब व्यक्ति अपनी इच्छा, योग्यता, कुशलता और रुचि के अनुसार एक विशेष प्रकार का कार्य करता है और निरंतर वही कार्य करता है जिससे उसकी कुशलता में वृद्धि होती जाती है, तो ये श्रम विभाजन कहलाता है। श्रम विभाजन का सीधा सा मतलब काम का बंटवारा करना, व्यक्ति को योग्यता के अनुसार काम देना। श्रम विभाजन कैसे पनपा? देखिए, शुरू में सरल समाज थे तो लोगों की आवश्यकताएं बहुत कम थी, तो लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं कर लेते थे। ज्यों ज्यों समाज में जटिलता बढ़ती गई, व्यक्ति जन जनसंख्या बढ़ती गई, समाज में जटिलता बढ़ती गई, क्योंकि व्यक्ति की आवश्यकताओं बढ़ती गई और आवश्यकताओं बढ़ने से व्यक्ति एक दूसरे पर निर्भर होते गए। तो जनसंख्या वृद्धि के कारण आवश्यकताएं बढ़ी और इन बढ़ी हुई आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए श्रम विभाजन की आवश्यकता पड़ी। तो श्रम विभाजन का कारण जनसंख्या वृद्धि और आवश्यकता वृद्धि, आवश्यकताओं में वृद्धि रहा। एल अलगाव क्या है, एलाइनेशन क्या है? व्यक्ति बार बार एक ही काम करता है, एक मशीन की तरह काम करता है और उसी काम से जब उसकी आवश्यक बेसिक नीड्स, रोटी, कपड़ा और मकान की पूर्ति भी नहीं हो पाती, तो वो व्यक्ति की धीरे धीरे उस काम से रुचि भंग हो जाती है, उसका उस काम से मोह भंग हो जाता है। यही एलाइनेशन है, यही अलगाव है। अलगाव, अलगाव का मतलब लगाव न रहना, किससे? काम से। व्यक्ति बार बार एक ही कार्य करता है और उस कार्य से यदि उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाती और वह एक मशीन की तरह कार्य करता रहता है, परिणाम स्वरूप उसका अपने कार्य से लगाव या मोह भंग हो जाता है, यही अलगाव है। संरचना क्या है? किसी भी संगठन में विभिन्न अंगों एवं तत्वों की क्रमानुसार व्यवस्था संरचना कहलाती है। जैसे मकान है, मकान के अंदर ईंट, सरिया, गेट, पत्थर आदि बहुत सारे अंग लगे हुए हैं, बहुत सारे इसके पार्ट्स हैं, अंग है, तत्व है। परंतु यदि ईंटों का ढेर, सरिया, सीमेंट, बजरी, क्रेशर के ढेर को मकान नहीं कहेंगे। कब? यदि इनको क्रमानुसार जचा दिया जाए तो ये मकान कहलाएगा। तो संरचना किसी भी संगठन में विभिन्न अंगों एवं तत्वों की क्रमानुसार व्यवस्था संरचना कहलाती है। जैसे समाज की संरचना के अंग जाति, धर्म, परिवार, आर्थिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं आदि है। प्रकार्य किसे कहते हैं? फंक्शंस। प्रकार्य ऐसे कार्यों को कहा जाता है जो किसी भी संगठन की व्यवस्था व संरचनात्मक व्यवस्था को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, वे प्रकार्य कहलाते हैं। इसका मतलब वे कार्य जो समाज के संगठन और एकता के लिए लाभदायक हों, प्रकार्य कहलाते हैं। वर्ग चेतना क्या है? वर्ग चेतना की अवधारणा कार्ल मार्क्स की है। कार्ल मार्क्स ने बताया कि वर्ग निर्माण के लिए वर्ग चेतना का होना बहुत जरूरी है। वर्ग चेतना एक वर्ग की अपने सामाजिक और आर्थिक हितों के प्रति जागरूकता वर्ग चेतना कहलाती है। जैसे श्रमिक वर्ग अपने हितों के प्रति जागरूक है और वो आंदोलन करता है तो वो उनकी वर्ग चेतना है। अब इसी इन्हीं क्वेश्चन को आप ऊपर दिए गए पीडीएफ से भी लिंक आप इस लिंक से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। यही सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा, इनमें से आपके काफ़ी क्वेश्चन आएंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।